हम तुम एक कमरे में बंद हो और चाबी खो जाए।
झूठ बोले कौवा काटे, काले कौवे से डरियो।
मैं शायर तो नहीं मगर हसीं।
आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे blockbuster musical romantic film Bobby की। बॉबी 1973 की ब्लॉकबस्टर म्यूजिकल रोमांटिक फिल्म है, जिसे राज कपूर द्वारा निर्मित और निर्देशित किया गया था और इस फिल्म को ख्वाजा अहमद अब्बास ने लिखा था। बॉबी फिल्म 1973 की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म थी। इस फिल्म के कलाकार थे ऋषि कपूर, डिम्पल कपाड़िया, प्रेमनाथ, दुर्गा खोटे, प्राण, सोनिया साहनी, अरुणा ईरानी, प्रेम चोपड़ा, फरीदा जलाल, पिंकू कपूर, राज रानी, जगदीश राज आदि। राज कपूर ने अपने बेटे ऋषि कपूर को इस फिल्म में लॉन्च किया। वे युवा प्रेम कहानी के लिए एक नई नायिका चाहते थे। फिल्म के नायिका के किरदार के लिए डिम्पल कपाड़िया और नीतू सिंह ने ऑडिशन दिया था, लेकिन इस फिल्म के लिए चुना गया डिम्पल कपाड़िया को। फिल्म बॉबी को IMDb पर 7.1 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली हुई है। इस फिल्म का बजट लगभग एक करोड़ था और फिल्म बॉबी ने टोटल कमाई की थी 30 करोड़ की। इंडिया का नेट कलेक्शन था 5 करोड़ 50 लाख रुपए और ग्रॉस कलेक्शन था 11 करोड़ रुपए और इस मूवी ने इंडिया के बाहर कमाए थे 19 करोड़ 24 लाख रुपए। Film Bobby all time blockbuster साबित हुई थी। फिल्म बॉबी से ऋषि कपूर और डिम्पल कपाड़िया रातों रात सुपरस्टार बन गए थे। फिल्म बॉबी के बाद ऋषि कपूर और डिम्पल कपाड़िया फिल्म सागर और अजूबा के साथ काम करते नजर आए थे, लेकिन इन दोनों की जोड़ी दोबारा से वो जादू नहीं दिखा पाई जो फिल्म बॉबी में दिखाया था। एक इंटरव्यू के दौरान ऋषि कपूर जी ने बताया था कि बहुत लोगों को ये लगता था कि राज कपूर जी ने फिल्म बॉबी ऋषि कपूर को लॉन्च करने के लिए बनाई थी, लेकिन फिल्म बॉबी ऋषि कपूर को लॉन्च करने के लिए नहीं बल्कि फिल्म मेरा नाम जोकर के कर्ज को चुकाने के लिए बनाई गई थी। राज कपूर जी इस फिल्म में राजेश खन्ना जी को साइन करना चाहते थे, लेकिन उस समय राज कपूर जी के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो राजेश खन्ना जी को साइन कर पाते, इसलिए राज कपूर जी ने अपने बेटे ऋषि कपूर को फिल्म बॉबी के लिए कास्ट किया और लॉन्च किया। बॉबी मूवी की शूटिंग गुलमार्ग की एक छोटी सी झोपड़ी में हुई थी। गुलमार्ग कश्मीर की एक बहुत ही सुंदर जगह है। जिस झोपड़ी में फिल्म बॉबी की शूटिंग हुई थी, आज वो झोपड़ी बॉबी हट के नाम से जानी जाती है। बॉबी मूवी का कुछ हिस्सा पुणे सोलापुर हाईवे पर भी शूट हुआ था। इस फिल्म में म्यूजिक दिया था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने और पहली बार लक्ष्मीकांत प्यारेलाल को आर के फिल्म्स के लिए साइन किया गया था। इस फिल्म के बाद प्रेम रोग, सत्यम शिवम सुंदरम और प्रेम गंज जैसी फिल्मों में भी लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने म्यूजिक दिया था। फ़िल्म बॉबी में 45 मिनट के टोटल आठ गाने थे और फ़िल्म के सभी गाने सुपर सुपर हिट हुए थे। बॉबी फ़िल्म के गाने आज भी बहुत पसंद किए जाते हैं और सुने भी जाते हैं। इस फ़िल्म के गाने एवरग्रीन की लिस्ट में आते हैं। बॉबी मूवी को पांच अवार्ड्स मिले थे, जिनमें से एक अवार्ड था बेस्ट एक्टर का, जो ऋषि कपूर को मिला था। ऋषि कपूर द्वारा लिखी गई किताब खुल्लम खुल्ला विद ऋषि कपूर में ऋषि कपूर जी ने इस अवार्ड का भी ज़िक्र किया है। उन्होंने इसमें बताया कि इस अवार्ड को ऋषि कपूर ने तीस हज़ार रुपए में खरीदा था। ये अवार्ड पहले अमिताभ बच्चन को उनकी फ़िल्म जंजीर के लिए मिलना था, लेकिन इस अवार्ड को ऋषि कपूर जी ने खरीद कर अपने नाम कर लिया था। मेरा नाम जोकर मूवी, जो कि राज कपूर जी का ड्रीम प्रोजेक्ट थी, और इस मूवी में राज कपूर जी ने अपनी सारी पूंजी लगा दी थी, लेकिन ये मूवी उस समय चल नहीं पाई थी और मूवी फ्लॉप होने की वजह से वे पूरी तरह कर्जे में डूब गए थे। बॉबी मूवी बनाने के लिए राज कपूर जी के पास बिल्कुल भी पैसे नहीं थे, जिस वजह से फ़िल्म बॉबी को फाइनेंस करने के लिए राज कपूर जी ने मुंबई के डॉन हाजी मस्तान से मदद भी ली थी। बॉबी मूवी की सफलता ने राज कपूर जी के सारे कर्ज उतरवा दिए थे और राज कपूर जी के दिन फिर से अच्छे हो गए थे। बॉबी फ़िल्म का एक बहुत ही पॉपुलर गाना है हम तुम एक कमरे में बंद हो। इस गाने के रिलीज़ के बाद एक छोटी सी पार्टी रखी थी। इस पार्टी में शम्मी कपूर, रणधीर कपूर, फिरोज खान और संजय खान भी शामिल थे। इस पार्टी के दौरान शम्मी कपूर और फिरोज खान के बीच झगड़ा हो गया था और तब से लेकर साल उन्नीस सौ अट्ठानवे तक शम्मी कपूर और फिरोज खान ने बिल्कुल भी आपस में बात नहीं की थी। फ़िल्म बॉबी की एंडिंग के लिए दो सीन शूट किए गए थे, एक थी हैप्पी एंडिंग और दूसरी थी सैड एंडिंग, लेकिन फाइनली इस मूवी के एंड के लिए हैप्पी एंडिंग चुना गया। इस फ़िल्म का गाना मैं शायर तो नहीं फ़िल्म में जितना रखा गया था, रियल में ये गाना उससे कहीं ज्यादा लंबा था, लेकिन मूवी के लिए इस गाने की आधी लेंथ काट दी गई थी। फ़िल्म बॉबी टीनेजर जोन की पहली रोमांटिक मूवी थी और इस मूवी से ऋषि कपूर और डिम्पल कपाड़िया रातों रात सुपरस्टार बन गए थे। इस फ़िल्म में वर्सटाइल एक्टर प्रेमनाथ ने डिम्पल कपाड़िया के पिता का रोल किया था। रियल लाइफ में प्रेमनाथ राज कपूर जी के सगे साले थे और ऋषि कपूर जी के सगे मामा। डिम्पल कपाड़िया ने जब फ़िल्म बॉबी साइन की थी तब वे केवल 16 साल की थी। फ़िल्म बॉबी के रिलीज होने से 6 महीने पहले ही डिम्पल कपाड़िया ने राजेश खन्ना जी से शादी कर ली थी। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। आपको फ़िल्म बॉबी कैसी लगी थी comment में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।